ज़रूरत पड़ने पर अपने ही काम आते हैं। दवाइयाँ और ज़रूरी सामान अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ही मंगवाएं। लोकल को सपोर्ट करें, डाउनलोड करें आयु ऐप, सबसे तेज़, सबसे भरोसेमंद।
बाद जो बड़ी खबर आ रही है राजधानी जयपुर से उसकी, जहां पर Neerja Modi School में पढ़ने वाले तेरह साल के बच्चे के साथ यौन शोषण का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है बच्चे को दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस के बीच तीन बार Neerja Modi School की तरफ से टूर पर ले जाया गया, जहां टूर एजेंसी के मालिक ने उसका यौन शोषण किया। बार बार यौन शोषण से तंग आकर बच्चे ने परिजनों को इस बारे में बताया, जिसके बाद दो नवंबर को मानसरोवर थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया, लेकिन अभी तक पुलिस आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। दो नवंबर को मामला दर्ज हुआ है, लेकिन अभी तक आरोपी फरार। राजधानी जयपुर से यह शर्मसार करने वाली खबर है। Neerja Modi School के स्टूडेंट से यौन शोषण का मामला सामने आया है। तेरह साल के मासूम बच्चे से यौन शोषण स्कूल की तरफ से टूर पर गया, जिसके बाद टूर एजेंसी मालिक पर यौन शोषण का आरोप बच्चे ने लगाया है। परिजनों को ये बात बताई।
ये एक ऋषि सक्सेना जो कि इनक्रेडिबल टूर्स एंड ट्रेवल्स के नाम से एक टूर कंपनी चलाते हैं। इनका काम यह है कि बड़े स्कूल्स के बच्चों को ये देश विदेश में टूर्स पे लेके जाते हैं। इन्होंने हमारे परिवार के एक बच्चे के साथ यौन शोषण कई सालों तक किया, जो कि नाबालिग था। उसको पहले इस बारे में कुछ पता नहीं था कि ये क्या चीज़ होती है। जब स्कूल में उसकी काउंसलिंग हुई और उसको समझ आया बच्चे को कि ये एक घिनौना कृत्य है और इसकी शिकायत होनी चाहिए, तब उसने अपने माँ बाप से हिम्मत करके ये शिकायत की। जब उसके माँ बाप जो कि एन आर आई है, जिन्हें इंडिया के सिस्टम और कॉन्स्टिट्यूशन और गवर्नमेंट के पॉलिसीज, पुलिस के बारे में कुछ नहीं पता है, वो जब थाने गए तो पुलिस प्रशासन ने इनके साथ इस तरह का बर्ताव किया जैसे इन्होंने ही कोई घिनौना कृत्य किया हो। और अगर इन्होंने कुछ गलती की होती तो पुलिस पॉस्को एक्ट में मामला दर्ज किया पुलिस ने, वो नहीं करती। तो जब पुलिस ने ये मान लिया कि घिनौना कृत्य बच्चे के साथ हुआ है, इस तरह की दरिंदगी हुई है और पॉस्को एक्ट में पुलिस ने मामला दर्ज किया, तो दो तारीख से लेकर अभी तक उसमें कार्रवाई क्यों नहीं हुई सबसे पहले। दूसरी बात ये कि वो जो ऋषि सक्सेना है वो उल्टा इन पे इल्ज़ाम लगाता है कि ये लोग उनको थ्रेट कर रहे हैं, तो उसको बुला के कोई भी किसी भी तरह की पूछताछ क्यों नहीं की गई।
और चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी भारत दीक्षित जुड़ गए हैं। भारत, बड़ा स्कूल, लेकिन जिस तरीके से नाम सामने आ रहा है और यौन शोषण की बात आ रही है दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस के बीच में, अब यह मामला दर्ज हुआ है, आरोपी फरार है। क्या कुछ जानकारी आपके पास इस पूरे मामले में भारत?
देखिए बिल्कुल खुशबू, एक बड़ा मामला यहाँ पर सामने आया है कि Neerja Modi School के एक तेरह साल के बच्चे के साथ यौन शोषण यहाँ पर हुआ है। दरअसल ये मामला पिछले तीन साल पहले का दो हज़ार सोलह से लेकर दो हज़ार उन्नीस के बीच में जब बच्चा स्कूल टूर पर विभिन्न स्थानों पर यहाँ पर गया तो उस दरमियान जो टूर एजेंसी के मालिक है उसके द्वारा यौन शोषण है बच्चे के साथ यहाँ पर किया गया। लेकिन जब दो हज़ार उन्नीस के अंत में जब स्कूल की ओर से काउंसलिंग की गई, जब बच्चे को पता लगा कि ये पूरी तरह से गैर कानूनी है, तो उसके बाद बच्चे ने हिम्मत करके अपने परिवार वालों को सारी घटना बताई। उसके बाद परिवार ने दो नवंबर को मानसरोवर थाने में जाके मामला है वो दर्ज करवाया। उसके बाद सबसे बड़ी बात यह है कि ना तो स्कूल प्रशासन की ओर से कुछ कार्रवाई है टूर एजेंसी के खिलाफ की गई है, इसके साथ साथ पुलिस प्रशासन का भी ढीला रवैया रवैया है वो यहाँ पर देखने को मिला, क्योंकि दो तारीख को पोस्को एक्ट में मामला दर्ज हो गया। ऐसे में आरोपी की गिरफ्तारी तुरंत प्रभाव से यहाँ पर होनी थी, लेकिन पुलिस की ओर से अभी तक आरोपी की गिरफ्तार है वो यहाँ पर नहीं किया गया। इस संबंध में आज जो परिजन थे वो दरअसल एन आर आई है। उसके बाद जो पुलिस की प्रक्रिया को समझने में काफी दिक्कत उनको यहाँ पर, उसके बाद आज प्रेस वार्ता उन्होंने यहाँ पर की और उनका ये मांग है कि आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके बच्चे को यहाँ पर न्याय मिले। उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इस तरह की घटना कोई यहाँ पर होती है तो और भी बच्चे हैं वो इसमें शामिल होने की संभावना यहाँ पर व्यक्त की जा रही है। तो कहीं टूर एजेंसी का जो संचालक है, जो मालिक है, और भी और भी बच्चों को यहाँ पर इस तरह की चीजों में यहाँ पर नहीं जोड़े, उसको लेकर
भारत, इस टूर एजेंसी के बारे में क्या मालूम चल पाया है? क्या ये और भी स्कूलों के संपर्क में था? क्या ये जो एजेंसी है वो कितने सालों से है? क्या इसके बारे में पहले ऐसी कोई खबर सामने आई है?
देखिए बिल्कुल जिस प्रकार से पीड़ित ने अभी बताया कि जो टूर एजेंसी है इनक्रेडिबल जर्नी टूर एजेंसी के नाम से नीरजा मोदी से जुड़ा हुआ है।
जी,
Neerja Modi School से जब भी बच्चों को टूर पर ले जाए तो ये एजेंसी है वो यहाँ पर काम करती है और एजेंसी बच्चों को टूर पर लेकर न केवल आ, इंडिया के अंदर बल्कि बाहर विदेशों में भी लेके जाती है। उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात ये सामने आ रही है कि जो टूर एजेंसी है और भी कई नामचीन स्कूलों के साथ जुड़ी हुई है। तो ऐसे में यह संभावना व्यक्त की जा रही है कि इस बच्चे के अलावा और भी कई पीड़ित बच्चे हो सकते हैं जो किसी दबाव के चलते अपने परिजनों को सारी घटनाक्रम है वो यहाँ पर नहीं बता पा रहे हैं। तो एक बड़ी घटना यहाँ पर सामने आई कि तेरह साल के मासूम के साथ यौन शोषण है यहाँ पर किया गया और पुलिस उस पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई।
इस पूरे मामले में भारत, स्कूल का क्या कहना है, स्कूल प्रशासन का क्या कहना है, उनका क्या टेक है इस पूरे मामले में?
देखिए स्कूल प्रशासन की ओर से इस घटना को लेकर किसी भी प्रकार के कोई बयान यहाँ पर सामने नहीं आया।
जी
ये बड़ी सोचने वाली बात है क्योंकि बच्चा स्कूल प्रशासन की ओर से टूर पर गया था, न केवल डायरेक्ट टूर एजेंसी के थ्रू यहाँ पर गया था। तो इसमें सबसे पहला जो एक्शन होना चाहिए था स्कूल प्रशासन की ओर से होना चाहिए था। स्कूल प्रशासन की ओर से एफ I R दर्ज करवानी चाहिए थी, जबकि परिजनों ने इस घटनाक्रम को लेकर एफ I R दर्ज करवाई है। इसके साथ साथ स्कूल प्रशासन की ओर से न केवल पुलिस में मामला दर्ज नहीं करवाया गया, न ही और टूर एजेंसी के जो संचालक हैं ऋषि सक्सेना, उनके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई है वो यहाँ पर की गई है। तो स्कूल प्रशासन का जो भी रवैया है वो बिल्कुल संदेह की स्थिति में जाता है कि स्कूल प्रशासन खुद भी पुलिस के साथ साथ आरोपी को बचाने की कार्रवाई है वो यहाँ पर कर रहा है। जी अश्विन।
हम्म और परिजन क्या अब इस पूरे मामले को और आगे तक ले जाएंगे भारत?
देखिए बिल्कुल परिजन एन आर आई हैं और उनका बच्चा Neerja School Modi School में पढ़ता है। उनका यही कहना है कि हमारे बच्चे के साथ जो हुआ है उसमें हमें न्याय मिले। उसके साथ साथ जो अन्य और बच्चे हैं उनकी संभावना व्यक्त की जा रही है कि हो सकता है वो भी पीड़ित हो, तो आगे भविष्य में ऐसे बच्चे ना फंसे, उसको लेकर पीड़ित परिवार मांग कर रहा है। इसको लेकर आज प्रेस वार्ता है वो यहाँ पर की गई है और पीड़ित परिवार यही चाहता है कि बच्चे को जल्द से जल्द न्याय मिले और आरोपी की गिरफ्तारी यहाँ पर हो।
हम्म बिल्कुल भारत, और इस पूरे मामले में ये भी देखना होगा, बड़े स्कूल होते हैं और जब इस तरह के प्रबंधन किए जाते हैं तो उसका ख्याल रखना होता है। एक बच्चे की मानसिक स्थिति क्या रही होगी जब उसके साथ ये तमाम चीजें हुई हैं, और जब वो बच्चा सामने से बता रहा है उसके बाद अगर कार्रवाई ना हो तो कहीं ना कहीं ये बहुत नेगेटिव जाता है भारत।
देखिए बिल्कुल खुशबू, अभी फिलहाल अगर बच्चे की स्थिति की बात की जाए तो बच्चा मानसिक अवसाद में यहाँ पर आ गया है। जब भी बच्चे से कुछ पूछा जाता है तो पूरी तरह से जवाब है वो बच्चा यहाँ पर नहीं दे पा रहा है। तो कम से कम पीड़ित परिवार अब यही मांग कर रहा है कि बच्चे के साथ पूरा न्याय हो, जिससे उसके मानसिक जो हालात है वो स्थिति यहाँ पर सुधर सके और आगा जो बच्चे भविष्य है, जो आगामी भविष्य में कहीं टूर पर जाए तो उनके साथ इस प्रकार की अप्रिय घटना है वो यहाँ पर नहीं हो पाए। इसी के लिए अब जो पीड़ित परिवार है वो न्याय कर रहा है। लेकिन पुलिस प्रशासन की ओर से लगातार दो नवंबर को जब पॉस्को एक्ट में मामला दर्ज हो गया था तो उसके बाद अभी तक अगर नियमों के अनुसार आरोपी की गिरफ्तारी है वो यहाँ पर हो जानी चाहिए थी, लेकिन आज आठ तारीख हो चुकी है और छह दिन बीत जाने के बाद भी आरोपी की गिरफ्तारी यहाँ पर नहीं हुई है।
बिल्कुल, छह दिन बीत जाने के बाद अगर आरोपी फरार है तो काफी शर्मनाक है।
इसको।
बहुत बहुत शुक्रिया भारत आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। और चलिए इसी।